Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to discuss an English question paper of class 4th. आज इस वीडियो में हम लोग फोर्थ क्लास English का एक question paper डिस्कस करने वाले हैं। जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि इस वीक हम ये डिस्कशन शुरू कर देंगे आपके क्वेश्चन papers का, जो प्रीवियस ईयर के question papers हैं, सो that आपको थोड़ा सा आइडिया मिले कि kv में पेपर कैसा आता है, क्योंकि प्राइमरी का question paper आपको कहीं मिलेगा नहीं। जैसा आपने देखा होगा kv में आपको जो question paper होता है उसी में ही लिखना होता है, तो बच्चों को थोड़ा आइडिया नहीं होता पेपर कैसा आएगा, किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, कितनी प्रिपरेशन है आपकी। तो आपको प्रीवियस ईयर का पेपर मैं दिखा देती हूँ। ऑल्दो इस बार पेपर डिफरेंट हो रहे हैं, ऑनलाइन एग्जाम्स हो रहे हैं आपके, लेकिन जैसे उनकी डेट शीट आएगी मैं आपको उनके लिए रिविजनल वीडियो और उनका जो question paper होगा सैम्पल, जिस भी तरीके से kv का आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो भी अपलोड कर दूंगी। अभी इसको देख लेते हैं, क्योंकि मोस्टली स्कूल्स में I think P T to तक का सिलेबस कंप्लीट हो गया होगा आपका। तो स्टैंडर्ड का पेपर है, अच्छा पेपर है, काफ़ी सारी चीज़ें आपको थोड़ी नई भी सीखने को मिलेगी, किस तरीके से exam में लिखना होता है आपको वो भी देखने को मिलेगा। शुरू करते हैं। कोई भी बच्चा अगर नया है चैनल पर तो इंपॉर्टेंट है आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, because जितने भी आपके एनसीईआरटी के चैप्टर्स हैं उनकी reading, explanation, worksheet, important questions और फिर क्विज, अगर आप वो सब देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता उसके अलावा आपको बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। उसको तो हम कर ही रहे हैं। जल्दी ही मैं जैसे ही सिलेबस आपका फिनिश होता है तो ग्रामर, कंप्यूटर्स और जो आपकी थोड़ा रीडिंग हैबिट्स हैं और इनफैक्ट स्पीकिंग की भी वीडियो शुरू करने वाली हूँ, बट अभी थोड़ा सा सिलेबस कंप्लीशन पे ध्यान है। बहुत बच्चों के मैसेजेस आते हैं ग्रामर वीडियो के लिए, बट सॉरी टू से अभी स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, एक बार सिलेबस फिनिश हो जाएगा, I think जनवरी में we will start doing that also. Okay, let's start now. चलिए शुरू कर देते हैं। फर्स्ट रीडिंग, रीडिंग सेक्शन आपका सबसे पहले है, जैसा डिस्ट्रीब्यूशन आपको पता होगा। उसके बाद पहले रीडिंग के क्वेश्चंस होंगे, आपको एक पैराग्राफ रीड करना होगा, क्वेश्चन के आंसर्स करने होंगे, और ये मुझे सबसे इजी पार्ट लगता है क्योंकि क्वेश्चन के आंसर्स आपके वहीं पे दिए हुए हैं। उसके बाद आपकी बुक के क्वेश्चंस होते हैं, फिर grammar, creative writing, spellings and then hand writing. ये इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होता है आपका, और बहुत ज़्यादा नहीं, रीडिंग में से फाइव क्वेश्चन आएंगे, टेक्स्ट बुक के फाइव, ग्रामर टेन मार्क की होती है आपकी, and then ten marks creative writing and five and five of hand writing. Okay okay, let's start now. Reading शुरू करते हैं सबसे पहले। Read the passage and answer the question carefully. चलिए, so the paragraph is like this. A wild horse was enjoying its food. एक uh, जंगली घोड़ा था जो कि अपना फूड को एंजॉय कर रहा था, एंड इट्स फ्रीडम, और अपनी फ्रीडम को भी, क्योंकि जनरली आपने देखा होगा घोड़े जो होते हैं वो डोमेस्टिक एनिमल है, घर में बांध के उनको रखा जाता है, लेकिन वो फ्री था क्योंकि वाइल्ड हॉर्स है। While grazing on a grass land which had to itself, जो कि एक ग्रास लैंड में एक घास के मैदान में ग्रेज करा था। ग्रेज करना मतलब चरना, अपने आप ही, ओके, अकेला ही था वहाँ पे। आफ्टर अ वाइल, कुछ टाइम के बाद, it saw a stag. Stag बोलते हैं बारह सिंगा जो होता है, अगर आपने देखा है, मोर लाइक अ डियर, लेकिन उसके सींग थोड़े अलग होते हैं। स्टैग कम, एक स्टैग वहाँ आता है, nibble on the same grass. वैसे तो निबल मतलब कुतरना होता है, कुतरने लगता है ग्रास को, लेकिन यहाँ पे निबल का मतलब होगा खाना, एक तरीके से चबाने लगता है उस घास को। These were enough grass for both of them, वहाँ पर काफ़ी, ये जो घास था ये काफ़ी था उन दोनों के लिए। As the grassland stretched far and wide, क्योंकि जो ग्रासलैंड था वो स्ट्रेच था, फैला हुआ था बहुत दूर दूर तक। इन फैक्ट, और फैक्ट की बात यह है, the horse could find food even in the woods nearby, और जो घोड़ा है वो फूड फाइंड कर सकता था पास ही में जो जंगल था वहाँ पर भी वो जाके घास खा सकता था घोड़ा। It knew, और वो जानता था, that the stag would not go to eat in the woods, कि जो स्टैग है वो, अ, जंगल में घास खाने के लिए नहीं जा सकता है। As it could get its horn entangled, क्योंकि उसके जो हॉर्न्स हैं, जैसे मैंने कहा सींग बहुत बड़े होते हैं बारह सींगा के, वो इंटैंगल्ड हो जाते, फंस जाते in the branches of trees. अ, जो वुड जंगल जो होता है बहुत, अ, घना होता है और उसमें बहुत पास पास पेड़ होते हैं, तो अगर वो जाता उसके सींग फंस सकते थे। तो बारह सींगा नहीं जा सकता था, लेकिन घोड़ा जा सकता था घास खाने के लिए। But the horse did not like sharing the grass, लेकिन उसको बिल्कुल पसंद नहीं आया अपना ग्रास शेयर करना। So it wanted to get rid of the stag. Get, get rid मतलब कि पीछा छुड़ाना, इसलिए वो चाह रहा था कि स्टैग से मेरा पीछा छूटे। As it stood how to do this, वो खड़ा हुआ सोच रहा था कि क्या किया जाए। It saw a man pass by, तो घोड़े को एक आदमी दिखाई देता है, who was passing by, जो वहाँ से जा रहा था। It told the man, वो आदमी से कहता है अबाउट इट्स प्लान, जो उसका प्लान था, and ask him if he would help it to kill the stag, कि वो क्या तुम मेरी हेल्प करोगे स्टैग को मारने में। The man agreed, और आदमी मान भी जाता है। बट टू, बट सेड, लेकिन वो कहता है that to achieve this, इस काम को करने के लिए, अचीव करने के लिए, he would have to bridle the horse. Bridle मतलब होता है लगाम कसना। जैसे आपने देखा होगा जो आप घोड़े होते हैं उनको जनरली ताकि आप उनको डायरेक्ट कर सके, तो इसलिए उसके सर के ऊपर एक लेदर स्ट्रैप लगा दी जाती है, तो उसको बोलते हैं bridle, bridle, whatever you want to pronounce it. And mount in order, और उसके ऊपर चढ़ना पड़ेगा, in order to chase the stag, जिससे कि वो स्टैग को चेज कर पाए, पीछा कर पाए उसका। The horse submitted to this, horse ये बात मान जाता है। And very soon the man kill the stag, और बहुत जल्दी वो स्टैग को मार देता है। अब ये कहानी छो-, थोड़ी ही दी हुई है, पूरी नहीं, अ, दी। डेफिनेटली ज़रूर कुछ बैड एंडिंग होती होगी इसमें हॉर्स की, बट जितना हमें पैराग्राफ दिया है क्वेश्चंस भी डेफिनेटली उनमें से पूछे जाएँगे। अब ये आपका पैराग्राफ है, अब आप देख लीजिए स्टैंडर्ड का पैराग्राफ है, अनसीन है और बहुत सारे वर्ड्स ऐसे हैं जहाँ तक मुझे लगता है फोर्थ क्लास में शायद आपके लिए न्यू हो इसमें। ओके, तो थोड़ा सा अपनी वोकेबलरी को आपको अच्छा करना है अगर आपको ये अटेम्प्ट करना है। बच्चे जनरली इसीलिए ही पैसेज छोड़ देते हैं, वो रीड करते हैं उन्हें समझ में ही नहीं आता। निबल, स्टैग, कई बच्चों को तो स्टैग का मतलब ही नहीं पता होगा, गेट रिड, ब्रिडल, जो यहाँ पर मैंने बताया आपको। खैर ये आपका पैराग्राफ है। अब देखते हैं what was the horse doing, horse क्या कर रहा था। तो फर्स्ट लाइन में इसका आंसर है the horse was enjoying its food and freedom. बस इतना ही लिखिए, ज़्यादा grazing in the grassland which has to इतना लिखने की जरूरत नहीं है। The wild horse, यहाँ से शुरू करिए, the wild horse was enjoying its food, इतना भी लिख दोगे तो भी चलेगा। अपना फूड एंजॉय कर रहा था, सिंपल, एंड फ्रीडम। चलिए, और अपनी फ्रीडम जो उसकी स्वतंत्रता थी, क्योंकि फ्री है जंगल में, उसको एंजॉय वो कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what did it see after a while, कुछ देर के बाद उसने क्या देखा? तो इसका आंसर ये रहा आपका, after a while it saw a stag. बस इतना ही लिखा, थोड़ी देर के बाद उसने एक स्टैग देखा, इनफ। वन मार्कर्स हैं सभी, तो टू द पॉइंट आंसर करना है। बहुत ज़्यादा बच्चे मैंने कई बार देखा जब आप इनका आंसर लिखते हो तो जहाँ से मतलब पूरा सेंटेंस आप लिखोगे, अगर आपको यहाँ ये वर्ड मिल गया तो बच्चे जनरली यहाँ से लेकर और यहाँ तक इसका आंसर लिखेंगे वाइड तक, विच इज नॉट नेसेसरी, ज़रूरी नहीं है, आप टू द पॉइंट आंसर करिए। Okay, next question is why the stag could not go to the woods. Stag woods में, जंगल में क्यों नहीं जा सकता था? Stag could not go to the wood, यहाँ पे लिखा हुआ है it could not get as its horn entangled in the branches of the trees, क्योंकि उसके जो हॉर्न्स हैं, उसके जो सींग है, आपने देखा होगा बहुत बड़े होते हैं, वो ट्रीज में इंटेंगल हो सकते थे, उलझ सकते थे। Next question is find the word in the passage which is opposite of the word domestic. Domestic मतलब होता है पालतू, जिसे आप घर में पाल सकते हैं, इसका ऑपोजिट है वाइल्ड। शुरू में ही आपको दिया वाइल्ड मतलब जंगली, ठीक है, तो ये आपका डोमेस्टिक का ऑपोजिट होगा। Write a sentence using the word enough. Enough मतलब होता है काफ़ी, जैसे कि आपको सेंटेंस जो आ, ये आपका पैराग्राफ है इसमें भी वर्ड दिया हुआ है, लेकिन आप वो यहाँ पर नहीं लिख सकते। कई बार बच्चे इनफ देखते हैं वहाँ पर और वही सेम सेंटेंस कॉपी कर देते हैं। आपको कोई और सेंटेंस बनाना है, अगर आप वो लिखते हैं सेंटेंस वो भी है, बट वहाँ पे आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। इनफ का आप कुछ भी बना सकते हैं, आ, जैसे कि आप लिख सकते हैं one bread and milk is enough for me, एक bread, two breads and and a glass of milk is enough for me, इतना मेरे लिए काफ़ी होगा। या फिर she had enough money enough for me, उसके पास काफ़ी मतलब मनी है। या फिर I have enough food for the family, मेरे पास फैमिली के लिए इनफ uh, फूड है, कुछ भी इनफ मतलब काफ़ी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अब कुछ टेक्सचुअल अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन है जो आपने बुक्स पढ़ी है वहां से, ये भी फाइव मार्क के ही आएंगे आपके। So the first question is what was the most important thing that Helen finally understood. Helen Keller वाले चैप्टर से लिया गया क्वेश्चन। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी जो फाइनली समझ में आई हेलन को? तो आप यहाँ लिखेंगे the most important thing. Question यहीं से शुरू करिए और कोशिश करिए, क्योंकि फोर्थ क्लास में आप आ गए, थर्ड क्लास तक फिर भी एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं आंसर्स, लेकिन फोर्थ क्लास में टीचर्स आपसे एक्सेप्ट एक्सपेक्ट करती हैं कि आप फुल सेंटेंसेज में आंसर करें। कई बार बच्चे इसका एक ही, क्योंकि आपको पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वर्ड थी, तो कई बार बच्चे वर्ड ही दे देते, लिख देते हैं सिर्फ, तो डिपेंड करता है, टीचर चाहे तो वन मार्क दे भी सकते हैं, लेकिन इसमें अगर आपका हाफ मार्क कट जाए तो फिर आप उसके ऊपर आर्ग्यू नहीं कर सकते कि हमारा आंसर करेक्ट है। आप फुल सेंटेंस में आंसर करिए और कुछ चीज़ें तो आप सेंटेंस से उठा सकते हैं। The most important thing that Helen finally understood was words.
वर्ड्स वो चीज़ें थी, वर्ड मतलब शब्द सबसे ज़रूरी है अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है। That would tell everyone everything that she wanted. Okay, तो ये वर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, यहाँ से आप कंप्लीट सेंटेंस लिख देंगे। Next question is name those who try to make the cow move. ये आपका मिल्क मैन्स काउ से लिया गया है, ऑल्दो ये चैप्टर मैंने अभी तक कराया नहीं है, बट वेरी सून मैं इसको आपको बता दूंगी। तो जिन लोगों ने मूव, अ, कराने की कोशिश की वो थे, सबसे पहले दो का नाम पूछा है, नहीं name those, sorry not two, जिन्होंने भी कोशिश करी, तो सबसे पहले the milkman, second policeman, next था grocer and wrestler, and yes ice cream man, ice cream man was there. कोई क्वेश्चन अगर मेरा रॉन्ग हो तो आप मुझे बता सकते हैं। वैसे तो लास्ट ईयर मैंने पढ़ाई है फोर्थ को English, तो I know the answers, but अगर बाई चांस मैं भूल गई हूँ, किसी का नाम जैसे रह गया या फिर कोई और है, तो आप डेफिनेटली करेक्शन कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, तो ये लोगों के नाम है, इनको आप ऐसे लिख दीजिए, या फिर यहाँ पे लिख दे people who try to make the cow move dash करके 1 2 3 4 एंड 5, या फिर जो आपकी टीचर ने आंसर लिखा है। Next is who was Hiawatha. Hiawatha poem से ही लिया गया है। हिवाथा वॉज, एक second sorry, hmm, Hiawatha was a young red Indian boy. Red Indian मैं बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ चैप्टर में आपको किसे कहते हैं। रेड इंडियन मतलब कि वो इंडियन नहीं था। रेड इंडियंस उनको कहा जाता है जो नेटिव अमेरिकन्स थे। अमेरिका में लोग बाद में काफ़ी अलग अलग कॉन्टिनेंट से जाके बसे, लेकिन जो पहले से अमेरिका में रहते थे, जब यूरोपियंस वहाँ गए, आप जानते हैं कि वो इंडिया को खोज रहे थे तो उन्हें अमेरिका मिल गया। जब वो अमेरिका गए तो उन्हें लगा कि इंडियन, इंडियंस ही हैं, तो उन्होंने, लेकिन डिफरेंट दिखते थे ऑब्वियसली हम यहाँ के लोगों से, तो उन्होंने उनको रेड इंडियंस कहा था। ओके, तो रेड इंडियन मतलब अमेरिकन। ओके, तो हिवाथा एक रेड रेड इंडियन बॉय था। Next is what is the best time to water the plants. Best time क्या होता है प्लांट को वाटर करने का? So the best time to water the plant is early morning, या तो बिल्कुल सुबह, और इन the evening our, या फिर शाम को। आफ्टरनून सॉरी नून डे में कभी नहीं करना है। ओके, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट is, next question है आपका, why is the play called the giving tree. Play का नाम गिविंग ट्री क्यों रखा गया है? So the play called the giving tree because the tree always give away something और the other in order to make the child था वहां पे happy, that is why it is called the giving tree. Short में अगर आंसर आपको लिखना है, the play is called the giving tree because the tree Always, always gave away something, क्योंकि वो हमेशा कुछ ना कुछ देता ही रहता था, इसलिए उसका नाम द गिविंग ट्री रखा गया। ये चैप्टर मैंने अभी तक कराया नहीं है, but I try my best. थोड़ा सा काम ज़्यादा है आजकल स्कूल का, अ, तो बट जल्दी ही ये, अ, we will cover it very soon. Okay, तो ये इसका आंसर हो गया। Next is do as directed. जैसे आप ग्रामर में तो आपके डिफरेंट क्वेश्चंस आएंगे। Write the opposite of war. War मतलब, अ, युद्ध, एक तरीके से लड़ाई झगड़ा, इसका ऑपोजिट होता है पीस। पीस मतलब शांति। Next is complete the following sentences choosing the right word from the, uh, brackets. Bracket से राइट वर्ड चूज करके आपको, uh, इनमें फिल करने हैं। दो होमोफोन्स आपके, टू एंड टू। टू मतलब दो, वन टू, एंड टू मतलब बहुत ज़्यादा, too much of water, too water, too little water, something कुछ ऐसा आपका आई वी एस का चैप्टर भी है। The sum was dash difficult for the class. The sum was dash difficult for the class. तो sum was too difficult, too मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल था क्लास के लिए टू सॉल्व। देखिए एक और टू आ गया यहाँ पर, सॉल्व करने के लिए ओनली टू स्टूडेंट, सिर्फ दो ही बच्चे could do it, दो ही बच्चे इसको कर पाए। ठीक है, ये एन सी ई आर टी का ही है आपको होमोफोन्स जहाँ पर आपको दिए हुए हैं। Next is write the simple past tense, uh, of these action word. जैसे पुल का होता है पुल्ड। अब ये बच्चों को बड़ा ही मिसकंसेप्शन रहता है कि पास्ट बनाने के लिए जनरली हम लोग ईडी ही ऐड कर देते हैं, क्योंकि जनरल ऐसा होता है कुक में कुकड हो जाता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। आप इनको प्लीज़ थोड़ा सा जो बेसिक हैं आपकी वर्ब्स उनकी पास्ट फॉर्म ज़रूर कर लीजिए। अभी जब मैं ग्रामर बनाऊंगी तो मैं करा ही दूंगी, बट मुझे नहीं लगता पी टी टू से पहले नहीं बनने वाली है ग्रामर की वीडियो आपकी। पीटी जैसे ही सिलेबस आपका फिनिश होगा फिर मैं शुरू करूँगी ग्रामर करना। सो बिगिन का होता है बिगैन, बिगन मत लिख देना इसको, begin began begun. Okay, so ये हो गया आपका। Next is, uh, where do the following live. ये बताइए कहाँ पे रहते हैं। Birds live in nest. This is very easy. Write the full form of the word must not. तो या अपोस्ट्रॉफ तो आपको पता है नॉट में कैसे लगता है, must, and this is not. Next is write the similar sounding word of deer. Deer का सिमिलर साउंडिंग वर्ड लिखिए, D E A R, dear, dear friend जैसे आप देखते हो, ये डियर तो आपका, अ, अ, हिरन होता है। Join the two parts of the sentence by using the word but. But को यूज करके इनको ज्वाइन करना है आपको। Helen lived after her illness. Helen जो है अपनी इलनेस के बाद, अ, जिंदा तो रही, she could not see hear और सी, लेकिन वो सुन और बोल नहीं सकती थी। तो Helen lived after her illness but, simple but लगा दीजिए, फुल स्टॉप हटा के, बट she could not, इसको स्मॉल बना दीजिएगा, she could not hear and see. कोई चेंजेस आपको करने की जरूरत नहीं है, सिंपल बट से इनको कनेक्ट कर देना है, फुल स्टॉप हटा के एंड इसको, अ, स्मॉल करके एक सिंपल सेंटेंस आपको बना देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blank. Children can या फिर can not walk on their head. बच्चे क्या अपने सर के बल चल सकते हैं? So obviously they can not, कुछ ही चल सकते हैं जो आप, अ, हेड के तो नहीं चल सकते ऑब्वियसली, नहीं, हैंड के आप उल्टा होके अपसाइड डाउन होके कई बच्चे हाथ से चल लेते हैं, वेरी फ्यू वो भी, लेकिन सर रख के तो नहीं चल सकते आप, कैन not. A place, I think ये टॉपसी टर्वी लैंड से लिया गया है क्वेश्चन, जहाँ तक मुझे है, अगर उसकी ग्रामर में होगा ये तो। A place where we can buy post card, एक जगह जहाँ से आपको पोस्ट कार्ड मिलती है, सो ये होता है आपका post office.
Next question is, uh, use the adverb form of the following word loud. The children love to sing loudly. Generally adverb बनाने के लिए हम लोग एल वाई लगा देते हैं सिर्फ। Okay, slowly, loudly, quickly and all. Next है creative writing. A milkman visit your house every day and bring you milk. एक मिल्कमैन रोज आपके घर में आता है और आपके लिए दूध लेके आता है। Write 5 lines about it. 5 lines milkman के बारे में आपको लिखनी है। तो सबसे पहले जिसके बारे में पूछा हुआ है आप वहीं से शुरू करेंगे, थोड़ा उसका इंट्रोडक्शन कि मिल्कमैन होता क्या है। तो फर्स्ट सेंटेंस में तो आप ये लिखेंगे अ मिल्कमैन, 5 सेंटेंसेस का है आपको। इज़ अ पर्सन, एक मिल्कमैन वो पर्सन होते हैं हु डिलीवर्स, जो कि डिलीवर करते हैं आपको, डिलीवर्स, uh, मिल्क टू अस, जो हमें मिल्क, uh, डिलीवर करते हैं टू अस। डिलीवर लिखना है, गिव्स नहीं लिखना। बच्चे लिखते हैं हु गिव्स अस मिल्क, वो दूध देते हैं, दूध तो गाय देती है, है ना, वो सिर्फ डिलीवरी का काम करते हैं उसको। ओके नेक्स्ट, अब ऐसे देखो, ऐसे नहीं आने वाला है क्रिएटिव राइटिंग में। आप फोर्थ क्लास में आ गए कि आपको कहेगा गाय के ऊपर लिख दो, ऐसे है, डॉग के ऊपर लिख दो, और आप लिख देते हैं कि इसके, uh, it has 4 legs, it has 1 tail, it has 2 eyes, it has 2 ears, 2 horns, बस और ख़त्म, इट गिव्स अस मिल्क। ऐसे नहीं आते हैं, किसी प्रोफेशनल के ऊपर आएगा या फिर पिक्चर देके आपको पूछा जाएगा कि इस पिक्चर को देख के इसके ऊपर सेंटेंसेस लिखिए। तो थोड़ी सी आप क्रिएटिव राइटिंग की प्रैक्टिस भी ज़रूर किया करिए। सेकेंड होता है कि वो करता क्या है, अ, he gets up early in the morning, ये लिख सकते हैं। सुबह जल्दी उठना होता है ऑब्वियसली, क्योंकि सब जगह दूध पहुंचाना है। Early in the morning and collects milk morning and collect milk from dairy. Dairy से लेके आता है खुद, वो करता है that milk from dairy, dairy से दूध कलेक्ट करता है। थर्ड सेंटेंस होगा, ये मैं मुझे इरेज करना पड़ेगा अभी। थर्ड सेंटेंस आप लिख सकते हैं that, um, it delivers milk, it delivers milk door to door, door to door हर घर जाके वो मिल्क जो है वो डिलीवर करता है। एंड, uh, और क्या लिख सकते हैं, इट कैरीज मिल्क कंटेनर, वो मिल्क के जो कंटेनर है उसको कैरी करता है, milk containers on containers on its bicycle, अपनी बाइसिकल पे, मोटरसाइकिल पे, जिस पे भी आपने देखा हो, बाइसिकल्स। ओके एंड, uh, लास्ट में अगर आप किसी प्रोफेशनल के बारे में लिख रहे हैं तो एक सेंटेंस आपका कॉमन हो सकता है जो आप सभी में डाल सकते हैं। 4 सेंटेंस आप सोचिए, ये लिख दीजिए, we should be thankful to him, we should be thankful. Definitely आपको सभी प्रोफेशनल के लिए थैंकफुल होना ही चाहिए क्योंकि आपकी बहुत हेल्प करते हैं। अगर ये ना आए थैंकफुल टू हिम, तो जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं आपके घर में बनते हैं, दही and ghee and all, butter and all, तो वो नहीं होगा। So we should be thankful to him for working so hard for us, हमारे लिए इतना हार्ड वर्क करने के लिए। तो ये आपके 5 सेंटेंसेस हो जाएंगे। रेस्ट तो आपके ऊपर है, ये कोई स्पेसिफिक ऐसा आंसर नहीं है कि आपको यही लिखने हैं। Next is write 5 sentences on how the tree parts of the tree are useful to us. किस तरीके से आपके डिफरेंट जो ट्री पार्ट्स हैं वो यूजफुल होते हैं, ये आपको लिखने हैं। पार्ट ऑफ ट्री, देखिए, अ, सबसे पहले फ्रूट की अगर हम बात करें तो फ्रूट का क्या काम है। फ्रूट्स जो है दे इट कैरीज, एक एक करके लिखते हैं, it carries seed in it, या फिर प्रोटेक्ट भी आप लिख सकते हैं। देखिए फ्रूट के अंदर ही आपने देखा होगा सीड होता है आपका, जिससे कि नया प्लांट बनता है। लीव्स, लीव्स क्या करते हैं, लीव्स का तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है। It is called kitchen of the plant, जिसको प्लांट की किचन कहा जाता है, and it makes food for plant, ये प्लांट के लिए खाना बनाती है। नेक्स्ट इज ब्रांचेस। ब्रांचेस का क्या काम है, ब्रांचेस, uh, दे कैरीज, क्योंकि बहुत सारी होती है, ये कैरी करती है सब चीज़ों को। लीव्स इन्हीं के ऊपर लगती हैं, uh, फ्लावर्स इन्हीं के ऊपर लगते हैं, एंड फ्रूट्स ऑल्सो। तो ये इनका काम हो गया। नेक्स्ट इज ट्रंक की बात करें, ट्रंक जो है इट प्रोवाइड सपोर्ट, ये सपोर्ट देता है किसको, to the plant, to the plant. Next is stumps. Stump, stump तो ट्रंक जो होता है आपका, एक बड़ा सा पेड़ आपने उसको कट कर दिया, जो बचता है वो स्टम्प है, उसका क्या, अच्छा हाँ आपके उसमें एक यूज बताया हुआ है जो गिविंग ट्री है, we can sit on it, आप उसके ऊपर बैठ सकते हैं, ऑन इट, ओके। तो ये आपके जो पांच इन्होंने दिए हुए हैं इनके वर्क हो गए। नेक्स्ट इज स्पेलिंग, चलिए ये फाइव मार्क का है आपका। Circle the correct, circle the words with correct spelling. First है स्क्विरल, स्क्विरल की S Q U I double R E L, ये स्पेलिंग करेक्ट है। नेक्स्ट है scholar, S C H O L A R, scholar. Next is arrange the following letters to make a meaningful word. जैसे ये देखने से पता लग रहा है चैलेंज है, C H A double L E N G E, challenge. Next is this is jasmine, J A S M I N E. Next is fill in the blank. So this is grocer, G R O C E R, okay. So and next is handwriting. Handwriting में तो आपको पता है जो ऊपर लिखा हुआ है आपको साफ साफ वो नीचे लिखना होता है। जितनी अच्छी आपकी राइटिंग होगी, अगर बहुत अच्छी है तो फाइव मार्क्स मिलते हैं, otherwise four and half and all आपको मिल जाते हैं creative writing. So that's all students, ये था आपका question paper. Hopefully most of the questions आपको आते हो, and thank you so much for watching. जल्दी ही आपके जो नया पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग जो question paper है वो भी मैं अपलोड कर दूंगी। And wait for next video to come, what else I can say.